अब बिहार में सत्ता रूर दल जेडियू अलग तरीख की राजनीती कर रही है अब जेडियू में एक ही नेता की ब्रेंडिंग होगी कोई दूसरा नेता जेडियू की ब्रेंडिंग नहीं करेगा इसको लेकर जेडियू की ओर से अधिकारिक एलान भी किया गया है जेडियू के तरफ से साफ किया गया है कि जेडियू के किसे पोश्टर बैनर पर सिर्फ एक ही फोटो होगा वो मुख्यमंत्री नितीश कुमार का होगा पोश्टर बैनर नजर आए तो पोश्टर बनाने वाले नेता पर पार्टी कारवाई करेगी ऐसे में अब जेडियू के पोश्टर बैनर पर सिर्फ नितीश कुमार ही नजर आएंगे पोश्टर ना तो RCP सेंग, राष्ट्री अध्यक्ष लल्लन सेंग, उपेंद्र कुश्वाहा सरीखे नेता भी नजर नहीं आएंगे अब जेडियू में सभी को नितीश कुमार ही कहना और दिखाना भी होगा जेडियू के प्रिदेश अध्यक्ष उमेज सिंग कुश्वाहा ने निर्देश जारी करते हुए कहा कि मुख्यमंत्री नितीश कुमार बिहार के सर्वमान नेता है इसलिए पार्टी के सभी नेताओं और कारेकरताओं को सलाह दी जाती है कि जब भी कोई पार्टी का कारेकरम हो तो उस दोरान बैनर और पोश्टर में बिहार के सर्वमान नेता मुख्यमंत्री नितीश कुमार का ही फोटो लगाए पार्टी के उर से निर्णा लिया गया है कि किसे भी कारेकरम के आयोजन के अफसर पर बैनर पोश्टर में बिहार के सर्वमान नेता मुख्यमंत्री नितीश कुमार का ही केवल फोटो लगेगा इसके अलावा बैनर पोश्टर में किसी और का फोटो नहीं लगेगा और ऐसा नहीं करने पर इसे पार्टी अनुशासन के खालाफ माना जाएगा और वैसे लोगों के खालाफ सक्त कारवाई करने का निर्णे लिया गया है कर दा थक्यों के का निर्णे